मेरा नाम है अबदुल राशिद और आप देख रहे हैं इंडियन बजट गेमर आज के स्वीडियो में दोस्तों लोग बात करने वाले एक RGB माउस पैट के बारे में जहाँ पर इस वीडियो में जिस माउस पैट मैं फीचर करने वाला हूँ वो आता है कॉस्मिक बाइट की तर बता हूँ तो यह एक ऐसी ब्रैंड है जो कि बजट सेक्मेंट में रहते हुए काफी इंट्रेसिंग बनाती रहती है हलागी कभी-कभी बेकारी बना देती है और फिर मैंने सुचा क्यों ने चलिए और इसका रिव्यू बनाना तो बनता है तो अब हमारे गुरूप का यह इसका राम तो गौराव वो इस माउस पैड को सेल कर रहा था हूँ उसमें यह माउस पैड मुझे करीब करीब साड़े 900 रुपाय का बेज दिया इस माउस पैड को मैंने काफी टाइम यूज कर रहा है और फिर मैंने सूचा क्यों न चलो यार इसका अपना एक्सपीरेंस आ पारें बताओं तो यह माउस पैड एक डवाल एक्सेल वाला माउस पैड है मतलब कि इस माउस पैड पर फुल साइज से गेमिंग कीबोर्ड और अपना गेमिंग माउस और राम से रख सकते हैं काफी आपका इस पेस बज़ भी जाता है अगर आपके पास एक बड़ी टेब होने के बावजूद भी यह केड़ जो वो ब्रेड़ केड़ है और जो की काफी अच्छी चीज है बजट सेग्मेंट का आप माउस पैड ले रहे हो उसमें आपको यह सब चीजे मिल रहे हैं वही अगर बात करें माउस पैड के बारे में तो माउस पैड की जो क्वाल्टी वो बहुत ही जाद अच्छी है 1000 रुपए का आप माउस पैड ले रहे हो RGB वाला है और इस माउस पैड के के केस में ना मैंने अपनी एक्सपेक्टेशन बहुत कमी रखी थी लेकिन फ्रेंकली बता हूँ यहाँ पर जब वो क्वाल्टी मिलती वो काफी अच्छी है और माउ सी मशीन लगी हुई है वहाँ पर आप Micro USB अपनी लगा देते हैं उसके बाद यहाँ पर आपको बीच में बटन देखने को मिलता है बटन से बेसिकली आप माउस पैड के सेवन कलर्स चेंज कर सकते हैं सेवन कलर्स में मांतों मोर देनाफ है अब अब हजार रुपए के माउस पैड पर आप आर्जीबी का सपोर्ट तो एकस्पेक नहीं करते होंगे यहाँ पर मैं आपको एक बात बताओं चारों तरफ अर्जीबी नहीं लगी हुई है केवल दो अर्जीबी लगी हुई है मशीन के बगल में और जो आपको ट्रांस्पैरेंट ट्यूब मैंने आपको बता था वहां से लाइट ग्लो होती है तो भले ही आपको देखने में ल स्ट्रांग है फ्रैंकली बताओं कैमरे में कैसा आता यह चीज मुझे नहीं पता लेकिन रेयल लाइफ में जो इसका ग्लो है वो काफी अच्छा है धिम तो बिल्कुल भी नहीं है हलाकि बहुत ब्राइट भी नहीं है अगर आप अपनों PC डाइरेक्ट विंडो के बगल मे काफी अच्छा देखने को मिलता है अगर बात करें मेरे experience के बारे में कि mousepad के साथ मेरा experience कैसा रहा है आज जी मैं वार जी बी तो ठीक है लेकिन mouse के साथ ये काम कैसा करता इसके बारे में आपको बताता हूं इस mousepad पर जो आपको surface मिलती है वो काफी अच्छी है काफी smooth है जो कोई सर्फेस काफी अच्छी लगने वाली है और मेरे नॉर्माइल यूसेज के इसाफ से मुझे कोई भी इसमें फ्लाव देखने को नहीं मिला और वही अगर बात करें कौन के बारे में तो मेरे यूसेज मुझे कोई भी कौन इंकाउंटर नहीं हुआ या इस प्राइस करते हैं इतना तो मैं आपको कई सकता हूं यह माउस पैड आपको डिसपॉइंट बिल्कुल नहीं करने वाला वैसे इस माउस पैड के लिग आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आप मैंसे तो लोग इंट्रेसेटर आ जाकर चेक कर सकते हैं वेल दो दोस